हाई गाईज वेल्गब मैं पिमानी चैनल मैं हो सगमा और मेरे चैनल पर फिर से एक बारा आपसवागत है तो अगेन मैं एक आज ऐसा टॉपिक लेकर आई हूँ और ऐसी चीज आपको बनाने आई हूँ जिसके बारे मैं अभी तक आपको नहीं पता हुआ मैं बोलूँ की काफी पुराना उपाय लेकिन काफी काराघार उपाय है और इसको करके आप अपने पेट को बेकुल सपाध कर सकते हैं आ तंग आप देख सकते हैं कि इन कुछ दिनों में मैंने भी अपना पेट काफी सपार्ट किया कभी जो मेरे रेगुलर फॉलोवर्स हैं वो मुझे देखना है कि किन्ही कारणों की रज़े से मैंने भी वेट पुट ऑन हीया था लेकिन इस लॉक्टाउन में मेरा वेट काफी अच्छा गया है मैंने अपना पेट भी आप देख सकते हैं मैंने अपनी कमर और पेट भी काफ अपनी पीदेख सपाट पुट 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 आपको लगता है कि उसके प्रस्किया हूए तो कहींन करहीं है आपके पीट को टक करेंगा अंदर करेंगा और क्योंकि एसा देखा गया है कि पेट की जो जू चरवबी है और निकला रहता है वो हमारे नाभी एरिया के पास ज करने वाले हैं अपनी डेसी पुरानी जुगार के तरफ जाएंगे कैसे पुराने लोग आपने देखा होगा कि इतना अच्छा उन्का फीगर रहता था इतना अच्छा पेट रहता था सब कुछ अच्छा रहता था लेकिन वो सिर्फ किन उपायों से रहता वह आज मैं आपको बताऊंगी सरु इसमें से एक उपाय बताऊंगी काफी ज्यादा अच्छा है काफी ज्यादा एफेक्टिव है मैंने भी यूज किया है और एक चीज मैंने और भी यूज की है हो सगेगा तो इन लिंक मैं उपर दे दूगी मतब उपर आपको इस्क्रीन प वीडियो बनाएए तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि मेरा एक चैनल भी है और चैनल है सुदम व्यूटी जोन करते हैं उसका लिंक मैं नीचे दे दूँगी आप उस पर जाके मेरी इस्किन से रिलेटेड कोई इशू हो हैर से रिलेटेड कोई इशू हो सारी अब पुखा सकते हैं तो टाइंग को बेस नहीं करते हैं और चलिए चलते हैं वीडियो की तरह सो फ्रेंड्स के लिए आपको एक छूटा सा पैन चाहिए और उस जब वो गरम हो जाए तो उसमें आपको डालना है सर्सों का तेल और जब ये सर्सों का तेल भी अच्छे से गरम हो जाए गरम इंडर सेंज कि ये पूरी तरह से पंग जायां जब पूरी तरह से पक जाया, जब अपको एड करना है तब आपको इसमें अब करना है धेडjust सारा हीं और बस आपको गइस बंद कर देना है और हीं में थोड़ी से भी और apply tools करोंगी है धीर सारी हींग कपड़, चकोर कपड़ या फिर रूई जो जिसे कॉटन बोलते हैं उस पे ठेड सारी आपको हींग रखनी है और उसे आपको अपनी नाफी पे रखना है राद भर इसे क्या होगा एक ध्यान रखेगा यह पूरा ठंडा नहीं होना चाहिए हल्का सा गुंगना आपकी नाफी चर्बी को और पेट को सिकोडने में काफी हल्क परेगी इवन आपको जो गैस्टिक प्रॉब्लम रहती है आपके पेट में जो आपको पेट साफ ना होने की दिक्कत होती है वो भी बहुत हद तक ठीक करेगे आपके देखा आसान देशी उपाए साथ ही साथ इस लॉंड़ नहीं है साड़ी सब हर कोई आपको कॉंप्लिमेंट देगे वाला है वीडियो जला साब बेंफॉर्मेटिव लागे लाइक कर दीजेगा चाल पसंद आता प्रफन से सब्सक्राइब करेगा मेरो दिखो बहुत ही जल्दे इंगा है वीडियो के साथ तब तक के लिए